दोस्तों, किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए PREVIOUS YEAR PAPERS को सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। PREVIOUS YEAR PAPER से बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं, जैसे कि आयोग के प्रश्न पूछने का तरीका क्या है, आयोग किस तरीके से पेपर को आपके सामने प्रेजेंट कर रहा है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, ठीक है, पेपर का लेवल क्या रहता है, किन टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, ये सारी चीज़ें आपको PREVIOUS YEAR PAPER से पता चल जाती हैं। इसके अलावा अगर आप पिछले 4 से 5 सालों के प्रीवियस पेपर सॉल्व कर लेते हैं तो कई ऐसे क्वेश्चन भी हो सकते हैं जो रिपीटेड होते हैं, ठीक है, तो उन क्वेश्चन को आप आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। जैसे कि अभी आपने देखा यूपीटीटी की परीक्षा हुई थी, वहाँ पर पूरा पेपर ही रिपीट कर दिया। तो ऐसा हो सकता है, इसलिए इसके लिए कोई ऐसा प्रतिबंध नहीं है कि आप क्वेश्चन को रिपीट नहीं कर सकते। कुछ ना क्वेश्चन हर एग्जाम में रिपीट होते ही होते हैं, ठीक है। तो आपको PREVIOUS YEAR PAPER हल करना ज़रूर चाहिए। PREVIOUS YEAR PAPER और ONLINE TEST SERIES या प्रैक्टिस सेट को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। आप कितना भी अच्छा तैयार किए हो, कितना भी अच्छा सिलेबस डीप से पढ़ा हो, लेकिन ये ऐसी चीज़ें हैं, इनसे आपको अपनी कैपेबिलिटीज़ का पता लगता है और समय रहते उनमें सुधार भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप आज कोई प्रैक्टिस पेपर समय रहते हल करते हैं तो वहाँ पर आपको ये पता चलेगा कि आपने उस पेपर को कितने समय में हल किया, आपका टाइम मैनेजमेंट कैसा रहा, आपने जब उन क्वेश्चंस को रीचेक किया यानी उनको आंसर की वगैरह मिलाया तो क्या आपका स्कोर रहा, कितने स्टूडेंट से आप आगे हैं, कितने स्टूडेंट से पीछे हैं, आपका स्कोर क्या है, आप कहाँ पर गलती कर रहे हैं, किन पॉइंट्स को आप जो है आते हुए भी मिस कर दे रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको प्रैक्टिस सेट से पता चलता है। तो tgt pgt ki taiyari अगर आप कर रहे हैं तो इन दो चीज़ों को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। सिलेबस आप पढ़ें, बिल्कुल पढ़ें, सिलेबस आपको पढ़ना ही पड़ेगा और बहुत डीप पढ़ना पड़ेगा, लेकिन उसके साथ आपको प्रीवियस ईयर की बुक ज़रूर लेनी चाहिए, ठीक है। बहुत सारी बुक में मार्केट में अवेलेबल हैं, तो जो आपको अच्छी लगे वो बुक ले सकते हैं। इसके अलावा प्रैक्टिस सेट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कम से कम 10 प्रैक्टिस सेट सभी छात्रों को ज़रूर सॉल्व करना चाहिए। इसमें आपको वास्तविक एग्जाम का पता चलता है कि आपका वास्तविक स्कोर कितना आ रहा है और अभी आपको इसमें कितने इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। कोशिश करें कि ONLINE TEST SERIES मिल जाए तो सबसे अच्छी बात, यानी सोने में सुहागा जैसी बात होती है अगर आपको ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट या टेस्ट सीरीज मिलती है। अब खास बात इसकी ये होती है ऑनलाइन टेस्ट में, वैसे तो प्रैक्टिस सेट की बुक भी बहुत आती है, लेकिन मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप प्रैक्टिस सेट मत लीजिए, लेकिन प्रेफरेंस दीजिए ONLINE TEST SERIES को, क्योंकि ONLINE TEST SERIES में जब आप सॉल्व करते हैं तो वहाँ पर आपको एक टाइमर चलने लगेगा, आपको नियत समय में वो पेपर हल करना अनिवार्य है। नहीं हल करेंगे तो फिर आपका जो है क्वेश्चन अटेम्प्ट भी नहीं हो पाएंगे। जब आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते हैं ऑफलाइन तो वहाँ पर टाइम मैनेजमेंट आप नहीं कर कैलकुलेट कर सकते हैं, काफ़ी सारी दिक्कतें वहाँ पर होती हैं। ठीक है, जब आप ऑनलाइन जाते हैं तो प्रॉपर आपको टाइम मैनेजमेंट करने का मौका मिलता है। साथ में क्या है, टाइम मैनेजमेंट करने के साथ ही साथ यहाँ पर क्या है कि जब आप पूरा पेपर हल कर लेते हैं तो आपको जो पेपर का एनालिसिस करना होता है बहुत ही आसान हो जाता है। एक क्लिक में आपके सामने सारी चीज़ें आ जाती हैं, कुछ भी माथा पच्ची की ज़रूरत नहीं, कुछ भी आंसर की मिलाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और अन्य अभ्यर्थियों की अपेक्षा आप कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं वो सारी चीज़ें आपको ONLINE TEST SERIES में पता चल जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रॉपर क्वेश्चन का सलूशन भी मिलता है। इसके अलावा क्या है कि आपको एक तरीके से रैंकिंग भी मिलती है कि जितने अभ्यर्थियों ने उस टेस्ट में बैठे हैं, उस टेस्ट में को अटैम्प्ट किया है, उसमें से स्कोर क्या आपका आ रहा है, क्या आपकी रैंकिंग आ रही है, ये सारी चीज़ें ONLINE TEST SERIES के माध्यम से पता चलती हैं। ठीक है, तो इन चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। मैं ये नहीं कहता कि आप कहाँ से लें कहाँ से ना लें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बहुत सारे प्लेटफार्म है जहाँ से आप ONLINE TEST SERIES और प्रीवियस पेपर ले सकते हैं, लेकिन मैं ये कहूँगा कि हमारा जो चैनल है ये डेडिकेटेड है टीचिंग जॉब्स को लेकर के। इस वजह से जब भी आप कहीं से कोई भी चीज़ परचेज करें तो ये ज़रूर समझ लें कि जहाँ से आप परचेज कर रहे हैं उनकी एक्सपर्टीज किस क्षेत्र में है। अगर टीचिंग एरिया में है, आपको रिलायबल कंटेंट दे रहे हैं, आपके काम का कंटेंट दे रहे हैं, तब तो लेना ठीक है। लेकिन अगर आजकल क्या है, कोचिंग एक बिजनेस बन चुका है, लोग वनडे वाले एग्ज़ाम को पढ़ाने वाले टीचर्स जो हैं आज TGT PGT पढ़ा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं, उसको समझना आपको है कि कौन क्या कर रहा है। ठीक है, हम आपको बताना चाहेंगे कि ONLINE TEST SERIES कई सारे विषयों की हमारे संस्थान द्वारा उपलब्ध करवाई गई है। उनको आ, उनको आप जो है डेमो उनका ज़रूर लें। अगर आपको लगता है कि वाकई में आपके लिए बेनिफिशियल हैं तब उनको आप परचेज कर सकते हैं। डेमो सभी के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रखा गया है। अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप इनको एक्सेस कर पाएंगे। तो सबसे पहले देखिए आपको करना क्या है, आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना होगा AB TECH ONLINE TEST SERIES, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया वहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस ऐप को आपको डाउनलोड करके यहाँ पर लॉगिन कर लेना मोबाइल नंबर के थ्रू। ठीक है, अब यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर टीचिंग सेक्शन में जाना है। अब यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपका एप्लीकेशन जो ओपन होगा। यहाँ पर देखेंगे तो ऑल एग्जाम लिख करके आ रहा है, यहाँ पर पॉपुलर एग्जाम से लिखा है। आपको जाना है ऑल एग्जाम्स पे। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जाना है टीचिंग पे, और यहाँ पर जब जाएंगे तो आपको देखो मिलेगा UPSC, SSB, TGT और PGT।
तो आपको अब यहाँ पर जाना है, टीजीटी के लिए अगर लेना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं तो टीजीटी पे जाना है। टीजीटी पे देखेंगे तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल तीन विषयों की अवेलेबल है, टीजीटी हिंदी, टीजीटी मैथ्स और टीजीटी साइंस, ठीक है। और बैक जाते हैं हम लोग फिर से यहाँ पर और यहाँ पर पीजीटी वाला चेक करते हैं कि पीजीटी में क्या क्या अवेलेबल है। तो पीजीटी में जाएंगे यहाँ पर तो आपको यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर PGT history, PGT Hindi, PGT geography और पीजीटी सोशोलॉजी, ये सारे टेस्ट अवेलेबल हैं। हम यहाँ पर हिस्ट्री वाले पे क्लिक करते हैं, कुछ डेमो यहाँ पर दिखाना चाहेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए, आप जैसे आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको पूरे दस प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, ONLINE TEST SERIES मिलेगा। पूरा चयन बोर्ड का जो पैटर्न है उसी के अनुसार यहाँ पर डिजाइन किया गया है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो आपको ऊपर टैब मिलेगा PREVIOUS YEAR PAPERS, यहाँ पर जैसे क्लिक कर देंगे, ठीक है, तो आपके सामने यहाँ पर PREVIOUS YEAR PAPER भी मिलेंगे। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ऊपर लिख करके आ रहा है कि जब से टेस्ट सीरीज बनी है तब से बारह हज़ार एक सौ इक्कीस स्टूडेंट ने यहाँ पर इनरोल किया हुआ है और टोटल छियानवे हज़ार दो सौ नवासी बार ये टेस्ट दिए जा चुके हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे टेस्ट हैं, आप एक बार डेमो ले लीजिएगा। और तो ये तो बात हो गई टेस्ट वगैरह के बारे में, ठीक है। बाकी आपको बता देता हूँ अन्य विषयों के टेस्ट कैसे मिलेंगे। तो टीजीटी में कई विषयों के टेस्ट सीरीज हम पर हमारा काम चल रहा है, जैसे कि सोशल साइंस हो गया, बायोलॉजी हो गया, इंग्लिश हो गया और, और भी कई सारे विषय हैं, मुझे याद नहीं पूरा, ठीक है। तो बहुत जल्द अन्य टेस्ट भी आ जाएंगे, तो जो अन्य विषय के अभ्यर्थी हैं तो उनको यहाँ पर मिल जाएगा। साथ में यही बताना चाहूँगा कि जो अभ्यर्थी इंतज़ार कर रहे हैं टीजीटी आर्ट के लिए या TGT PGT HOME SCIENCE के लिए, उनके जो टेस्ट है हमारे दूसरे एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं, exam preparation by AB TECH app पर। कहाँ अवेलेबल है मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ एक बार, ताकि आपको चीज़ें समझ में आ जाएं। तो ये हमारा application exam preparation by AB TECH इस तरीके से आपके सामने ओपन होगा। आप यहाँ पर मोबाइल नंबर से लॉगिन कर लेंगे। यहाँ पर स्टोर ऑप्शन पर आपको जाना है। जैसे स्टोर में जाएंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो ये आपको टेस्ट यहाँ पर दिए गए हैं। TGT PGT ART का ये टेस्ट है और TGT PGT HOME SCIENCE का ये टेस्ट है, ठीक है। इसमें सब में दस दस टेस्ट आपको मिलेंगे। तो अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद इनको परचेज कर सकते हैं। अब परचेज करने में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स गलतियां कर देते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कैसे परचेज करना है। देखिए, जो भी आपको टेस्ट लेना है और टेस्ट ओपन करना है यहाँ पर, और सिंपल से यहाँ पर देखोगे तो आपको अनलॉक लिखा हुआ मिलेगा। अनलॉक देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, अनलॉक पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जब जाएंगे तो यहाँ पर आपको दो पैकेज दिख-, दिखाएगा। ऊपर ध्यान से देखेंगे तो ये ऊपर लिख कर क्या रहा है मेगा पैकेज, और इधर लिखा है टीचिंग पैकेज। तो मेगा पैकेज में क्या-क्या मिलेगा, ठीक है, तो वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कौन-कौन से मेगा पैकेज में आपको एग्जाम्स मिलेंगे। आपको लेना है टीचिंग, तो टीचिंग वाले जब भी आप लें तो यहाँ पर टीचिंग पे ज़रूर क्लिक कर लें। तो टीचिंग पे हम क्लिक कर लेते हैं। जब से टीचिंग पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको देखो लिख करके आएगा कि टीचिंग में क्या-क्या मिलेगा।
ठीक है, तो यहाँ पर आप जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखो thirty days, ninety days, one eighty days या थ्री सिक्सटी फाइव डेज़, जितने दिन के लिए आप टेस्ट लेना चाहती हैं उसी हिसाब से यहाँ पर पेमेंट है। आपको बता दें कि यहाँ पर क्या है कि ये वैलिडिटी दी गई है, वैलिडिटी के अनुसार यहाँ पर प्राइस दिए गए हैं। इसका मतलब ये हुआ जिस तारीख को आप परचेज करेंगे उस तारीख से इतने दिन तक ये आपका टेस्ट आपके पास रहेगा, उसके बाद आपके, आपसे हट जाएगा। ठीक है, तो ये आपका वैलिडिटी है और टेस्ट सब में सेम है, सबको टेस्ट उतने ही मिलेंगे जितना एक को मिलेगा तीस दिन वाले को उतना ही तीन सौ पैंसठ दिन वाले को भी मिलेगा। टेस्ट सबके लिए सेम है, बस वैलिडिटी का अंतर है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। तो आप टीचिंग पैकेज यहाँ पर ज़रूर सेलेक्ट कर लें, उसके बाद ही यहाँ पर पेमेंट करें, क्योंकि मेगा पैकेज थोड़ा सा आपको कॉस्टली पड़ेगा और आपको मेगा पैकेज की ज़रूरत भी नहीं है। इस वजह से टीचिंग पैकेज को सेलेक्ट करने के बाद ही यहाँ पर जो है अपना टेस्ट परचे मतलब पैकेज परचेज करें और उसके बाद अपना प्रैक्टिस करें। कोई क्वेरी अगर होती है तो अगर आप यहाँ पर ऐप में जाएंगे, मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पे आप कांटेक्ट करेंगे। हम बैक चलते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे तो ये तीन लाइन बनी हुई है। यहाँ पर देखें कॉन्टैक्ट अस, कॉन्टैक्ट अस में जाएंगे तो कॉल, मैसेज, ईमेल, तीन ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो समझ पसंद आया होगा। धन्यवाद।